हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Honda की Shine 125 के बारे में। ये जो बाइक है क्या प्राइस में आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में आप इस बाइक को खरीद सकते हैं, ए सभी पूरी डिटेल से जानकारी दूंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों ये रही है आपके सामने ब्रांड न्यू Shine। सबसे पहले दोस्तों शुरुआत करेंगे इस बाइक के प्राइस, क्योंकि प्राइस हमें पहले जानना चाहिए, क्योंकि भाई हमें पता तो होना चाहिए बाइक का प्राइस कितना है, वरना वीडियो देखने का क्या मतलब वाली बात है। अगर मैं बात करूं इसके प्राइस के बारे में तो पहले आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा। इसमें आपको दो वेरिएंट मिलते हैं, एक इसमें आप डिस्क वाला मॉडल ले सकते हैं, दूसरा आप इसमें नॉन डिस्क मॉडल ले सकते हैं। ये बात आप जानते होंगे। तो सो अगर आप इसमें डिस्प्ले मॉडल जाते हैं तो आपको एक्स रूम प्राइस आती है लगभग पिचासी हज़ार के आसपास की हमें एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाता है। अगर आप नॉन डिस्क मॉडल के साथ में जाएंगे तो आपको एक्स शोरूम प्राइस आएगी लगभग इक्यासी हज़ार रुपये के आसपास की नॉन डिस्क मॉडल हमें देखने को मिलता है। यानी अगर मैं कंपेयर करूं तो मैं यहां पे आपको सिर्फ और सिर्फ चार हज़ार रुपये के आसपास का जो प्राइस डिफरेंस है वो आपको दोनों में देखने को मिलता है, क्योंकि मेरे हिसाब से जो है काफ़ी कम प्राइस हमें देखने को मिल रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि आपको जो है डिस्क वाला मॉडल ही लेना चाहिए। इस पे आपकी क्या राय है आप कमेंट करके ज़रूर बताएगा। तो अब आगे आप देख सकते हैं आपको ई बीस की जो बैचिंग है वो भी आपको इस बाइक में देखने को मिल जाती है। दोस्तों फ़ोन में आप देखेंगे मेल लाइट में इसमें Shine में आपको हेलोजन लाइट देखने को मिलता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं भाई कंपनी को आप एलईडी देना चाहिए। भाई देखो अगर एलईडी लेना है तो आप एसपी के साथ में जा सकते हैं। ऑलरेडी आपके पास एक ऑप्शन है, ठीक है, लेकिन भाई ये जो बाई कर रहा है इसी में बेहतर और इसी में अच्छी निकल कर आती है, तो भाई इसमें कोई कमी नहीं है और इसकी जो लाइट है बहुत प्यारी लाइट आपका देखने को मिलेंगे। ठीक दोस्तों इसके जो टर्न एंड सिंगल ऐप है वो आपका बल्ब देखने को मिलेंगे। जो टर्न सिंगल ऐप है काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिल जाता है। फ्रंट में बात करें सस्पेंशन के बारे में, फ्रंट में दूसरे इसमें आपको जो सस्पेंशन देखने को मिलेंगे वो आपको टेलीस्कोपिक देखने को मिलता है। हालांकि सस्पेंशन क्वालिटी आपका बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। टायर चेंज में फ्रंट में आपको आठ हज़ार पच्चीस सौ के आसपास के टायर से आपको फ्रंट में मिलेंगे। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, ब्रेकिंग में तो आपको बता दो, आपको पता है ये सिंगल मतलब विथआउट नॉन डिस्काउंट मॉडल है जिसमें आपको डिस्क नहीं मिला। अगर आप डिस्क मॉडल के साथ में जाएंगे तो उसमें आपको डिस्क जो है वो भी देखने को मिल जाएगा। मेरे हिसाब से आपको डिस्कोयल मॉडल के साथ में जाना चाहिए। एक बात है, इसमें आपको कंबाइंड ब्रेकिंग ज़रूर ज़रूर मिलता है, तो जिससे सीबीएस कहते हैं, एक ब्रेक आप दबाते हैं तो दोनों साथ में लगता है। आप चलते हैं इसके इंजन की तरफ।
इंजन टाइम में तो उसने इस बाइक में आपको 124 cc का air cool single cylinder four stroke ऐसा ही जो इंजन है वो हमें इस बाइक में देखने को मिलता है। बात करें पावर एंड डोर के बारे में, ये मैक्सिमम पावर में 10.6 का PS power generate करती है एंड 11 लीटर मीटर का जो डाक है वो हमें इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यानी दूसरे इस बाइक पे आपको जो पावर एंड टॉक का वो आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। काफ़ी अच्छा पावर एंड डॉग के ऑफर करती है। कूलिंग सिस्टम में एयर कूलिंग इंजन मिलेगा। सिस्टम में इसमें आपको एफआई देखने को मिलेगा, जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। साथ में आपको बता दूं दोस्तों, इसमें आप लोगों को जो है बोर साइज 50 mm स्ट्रोक साइज पाँच हज़ार तिरसठ दशमलव एक एम एम आता है। पाँच गियर के साथ में हमें इस बाइक को देखने को मिल जाती है। बाइक आपको नॉर्मल वेट मल्टीप्लेक्स जो क्लच है तो उसको आपको इस बाइक पे देखने को मिलेगा। कंपनी ने काफ़ी अच्छी जो क्लच प्लेट है यहाँ पे दी हुई है और लोड आउट दोस्तों इंजन क्वालिटी बहुत बेहतर है, क्योंकि भाई जाहिर सी बात है Honda की बाइक है। इंजन क्वालिटी तो आपको टॉप लेवल की इसकी देखने को मिलेंगे मिलेंगी। इंजन के मामले में तो सिर्फ बाइक जो है बहुत अच्छी निकल कर आती है। वही दोस्तों आपको मैं क्लियर कर दूँ, इसका जो इंजन है बहुत ज़्यादा स्मूथ है, काफ़ी स्मूथ ही काम करती है। चलिए बात कर ले इसके माइलेज इन परफॉर्मेंस के बारे में। जो बाइक है मिनिमम आपको लगभग 60 के आसपास का माइलेज जो ऑफर कर देती है। शून्य टू साठ जाने में सात सेकंड, टॉप स्पीड 100 किलोमीटर से 105 किलोमीटर पर हो के आसपास की टॉप स्पीड एस में मिली जाती है। यानी कि एक 125 के हिसाब से आपको जो टॉप एंड परफॉर्मेंस है वो भी आपको इस बाइक में बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है। चलिए अब आता है इसके रेयर प्रोफाइल की तरफ, रियल की तरफ चल जाते हैं। बाकी इसका फ्रंट लुक, इंजन सारी चीज़ आप लोगों ने जान ली, लाइट भी आप लोगों ने जान लिया। रियर की तरफ आते हैं। रियर में दोस्तों आपको पता तो देखिए इसका रियर का पहले आप लुक एंड डिज़ाइन देखिए, आपको बहुत सुपर मिल रहा है। और यहाँ पे टेल नेट आपका यहाँ पे बल्ब देखने को मिल जाता है। साथ में तो इसका जो एग्जॉस्ट है वो भी आपको बहुत अच्छा मिलेगा। साथ में इसमें आपको बाइक में किक स्टार्ट भी मिलता है, जो असाइन में आपको सेलर प्लस किक दोनों का ऑप्शन कंपनी ऑफर करती है। रेयर में आपको जो सस्पेंशन मिलेंगे वो आपको ट्विंस होके ऑब्जर्व मिलते हैं। रेयर में आपको 8000 के आसपास का टायर्सेस आपको मिलेगा। रेयर में तो आपको पता है भाई इसमें आपको नॉर्मल Drum ब्रेक देखने को मिलता है। 125 है तो भाई रेयर डेस्क देने का कोई सेंस बनता भी नहीं है। फिलहाल वीडियो में इतना है। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।